नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हाजीरू फिर से एक नई इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ तो आईए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो जीवन कितना भी सच या जूट से क्यों न भरा हो पर एक अंतिम सच यही है जिसे हर किसी को स्वीकार नहीं पढ़ता है निए जीवन का सार है जो इस जग में आया है उसको एक न एक दिन इस जग से जाना ही होता है सूरत, चांद, सितारे ये सब भी अमर नहीं है इनको भी एक न एक दिन नस्ट होना ही पड़ता है तो फिर हम इनसानों की विसाथी क्या है इस संसार में ऐसा कुछ भी नहीं है जो सदा के लिए हो हर चीज नश्वर है हर चीज का अपना एक समय होता है और उस समय के बाद वो चीज सुता ही नस्ट हो जाया करती है अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अल्टिमेट नॉलेज को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को जरूर दबाईए जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे किसी भी इनसान की मृत्ति के बाद उसकी शवयात्रा निकाली जाती है इस संबंध में भी शास्त्रों में कई परकार के नियम बताए गए है इन नियमों का पालन करने से हर इनसान को धर्मलाब तो मिलता ही है साती सात उस मृत्वेक्ति की आत्मा को शांती भी मिलती है रास्ते में चलते समय यदि कहीं पर भी आपको कोई शवयात्रा दिखाई दे तो अपने दोनों हाथों को जोड़ करके सर जुका करके उस सवयात्रा को परणाम करना चाहिए और अपने मुह में शिवशिव का जाप करना चाहिए शास्त्रों के अनुसार ऐसा कहा गया है कि जो मृतात्मा अपना सरीर छोड़ती है वे अपने साथ उस प्रणाम करने वाले व्यक्ति के सभी कश्टों को दुखों को तथा उसके असुब लक्षणों को अपने साथ ले जाए तथा उस व्यक्ति को शीव यानि मुक्ति प्रदान करें शब यात्रा को देख करके वहां से गुजरने वाले लोग थोड़ी देर के लिए ठहर जाते हैं और इश्वर से प्रातना करते हैं कि है इश्वर मृत वैक्ति की आत्मा को शांती प्रदान करना यही हिंदु धर्म का एक प्रमुक नियम है जिसके अनुसार शब यात्रा को द कर दे और वीडियो से संबंदित कुछ भी पूछना या भी बताना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं या बता सकते हैं आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद